Hello friends, welcome to my YouTube channel Study+Workout. Friends, आज की वीडियो में हम B.Sc 1st Year Zoology का 3rd paper taxonomy, evolution, biostatistics and computer की Answer Key आपके साथ डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो बनाते टाइम पूरा ध्यान रखा गया है कि सभी आंसर बिल्कुल सही हों, लेकिन फ्रेंड्स फिर भी कुछ आंसर्स में वेरिएशन आ जाता है, तो फ्रेंड्स आप उसे कमेंट कीजिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं सही आंसर डाल दूंगा। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो मेरा टारगेट है 500 सब्सक्राइबर्स का उसे फ्रेंड्स पूरा कीजिए। सो फ्रेंड्स, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी Answer Key. फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 है, हिस्टोरिया जनरेलिया प्लेंटिरम पुस्तक किसके द्वारा प्रकाशित की गई? तो फ्रेंड्स ये प्रकाशित की गई जॉन रे के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 1 का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 2, टैक्सोनॉमी के जनक हैं। फ्रेंड्स I hope सबको पता होगा, टैक्सोनॉमी के जनक हैं friends Linnaeus, Carolus Linnaeus. Question number 3, विकास की अवधारणा किसके द्वारा पेश की गई थी? तो फ्रेंड्स जो विकास की अवधारणा है ये फ्रेंड्स डार्विन के द्वारा पेश की गई थी। क्वेश्चन नंबर 4, न्यू सिस्टमेटिक किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो फ्रेंड्स न्यू सिस्टमेटिक जो दिया गया था फ्रेंड्स वो जूलियस हैक्सले द्वारा दिया गया था। फ्रेंड्स जो आंसर्स हैं वो इंटरनेट सोर्स पे डिपेंडेंट है, तो I repeat अगर आपको वेरिएशन लगे तो प्लीज़ आप उसे कमेंट कीजिए और सही आंसर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। क्वेश्चन नंबर 5, टैक्सोनॉमी श्रेणी परिवार के बीच है। तो friends the taxonomy category families between, मतलब फ्रेंड्स जो फैमिली है टैक्सोनॉमी का जो ये कैटेगरी है फैमिली वो किसके बीच होती है? तो फ्रेंड्स ये होती है हमारी क्वेश्चन नंबर 5 का हो जाएगा हमारा सी, ऑर्डर और जीनस के बीच में। क्वेश्चन नंबर 5 का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 6, वर्गीकरण में पदानुक्रम किसके द्वारा पेश किया गया था? तो फ्रेंड्स ये पेश किया गया था लीनियस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 6 का हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा सी। क्वेश्चन नंबर 7, आधुनिक वर्गीकरण पर आधारित है। फ्रेंड्स मतलब आधुनिक वर्गीकरण किस पर आधारित है? तो ये फ्रेंड्स हमारी फाइलोजेनी पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 7 का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 8, द्वि, द्विपक नहीं फ्रेंड्स ये द्विनामकरण पद्धति किस निम्न में से किसके द्वारा पेश किया गया था? तो फ्रेंड्स द्विनामकरण पद्धति ये लीनियस ने दी थी। क्वेश्चन नंबर 8 का हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 9, स्पीसीज प्लेंटरम किसने लिखी? तो फ्रेंड्स स्पीसीज प्लेंटरम लिखी है लीनियस ने। क्वेश्चन नंबर 9 का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 10, आनुवांशिक अंतर संबंधों पर आधारित नया व्यवस्थित है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 10 का हो जाएगा हमारा सी, ये है friends experimental taxonomy.
क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक टैक्सॉन है। तो फ्रेंड्स जो एक टैक्सॉन है वो निकट संबंधी जीवों का एक समूह है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वर्गीकरण की कृत्रिम प्रणाली का पहली बार उपयोग किया गया था। तो फ्रेंड्स पहली बार उपयोग ये किया गया था लीनियस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का हो जाएगा हमारा B, B friends. Question number thirteen, phylum शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया था? तो फ्रेंड्स फाइलम शब्द सर्वप्रथम दिया था हैकल ने। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अरस्तु ने जानवरों को विभाजित किया था। तो फ्रेंड्स इन्होंने दो भागों में विभाजित किया था, एक है इनीमिया और दूसरा है फ्रेंड्स एनीमिया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हो जाएगा सी। फ्रेंड्स इनेमिया होते हैं फ्रेंड्स जिनमें रेड ब्लड पाया जाता है और एनीमिया होते हैं फ्रेंड्स जिनमें रेड ब्लड नहीं पाया जाता। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जीवों के एक समूह में प्रजातियां जो, तो फ्रेंड्स जो स्पीसीज में जो फ्रेंड्स जीव होते हैं उनका जो ग्रुप होता है फ्रेंड्स वो स्वतंत्र रूप से इंटरप्रेट कर सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, द्विपद नामकरण का अर्थ है। तो इसका अर्थ है फ्रेंड्स एक नाम जिसमें सामान्य नाम और दूसरा जिसमें दूसरा उसमें विशेष होता है। फ्रेंड्स एक जेनरिक नेम होता है और दूसरा स्पेसिफिक नेम होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का B. Question number seventeen friends, उत्परिवर्तन सबसे पहले देखा था। तो फ्रेंड्स ये देखा था ह्यूगो डी व्रीज ने। क्वेश्चन नंबर सेवन का हो जाएगा A. Question number eighteen, gene उत्परिवर्तन इकाई है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिसप्रिंट भी हो सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि जो ऑप्शन नंबर सी है ये न्यूटन दिया गया है। तो फ्रेंड्स मे भी जो उत्परिवर्तन की इकाई है ये तो फ्रेंड्स म्यूटॉन होती है। सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन पे अब डिस्कस किया जाए या नहीं ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, लेकिन फ्रेंड्स जो उत्परिवर्तन की इकाई है वो फ्रेंड्स म्यूटॉन है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, अगर सी मान भी सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन वो मिसप्रिंट है, तो ये क्वेश्चन मिसप्रिंट है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उत्परिवर्तन या हस्त भिन्नता का सिद्धांत सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये प्रस्तावित किया गया था डी व्रीज के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जर्मप्लाज्म की निरंतरता का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो फ्रेंड्स ये थ्योरी दी गई थी बीजमान के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का हो जाएगा B. Question number twenty one, आनुवांशिक भिन्नता किसके द्वारा उत्पन्न होती है? सो फ्रेंड्स आनुवांशिक जो भिन्नता है ये फ्रेंड्स वैसे तो फ्रेंड्स जो आनुवांशिक भिन्नता है अचानक से वो म्यूटेशन से भी होती है, लेकिन फ्रेंड्स रिकम्बिनेशन के टाइम से फ्रेंड्स जेनेटिक वेरिएशन आ सकते हैं और क्रोमोसोमल एबेरेशन से भी। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का हो जाएगा D. Question number twenty two, mute mutation शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये डी ब्रिज द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सहानुभूति प्रजातियां जिनके जीव आकार में समान लेकिन अलग अलग रूप से पुनरुत्पादित करते हैं, ये कहलाते हैं फ्रेंड्स भाई बहन प्रजातियां। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा फ्रेंड्स बी, ये कहलाते हैं friends sibling species. Question number twenty four, प्रजातियों के व्यक्तियों के स्थानीय और भौगोलिक समूह को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है geographical population. Question number twenty four का हो जाएगा B. Question number twenty five, origin of species प्रकाशित की गई थी। तो फ्रेंड्स ओरिजिन ऑफ स्पीसीज ये प्रकाशित की गई थी फ्रेंड्स डार्विन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पुरापाषाण विज्ञान वह विज्ञान है जो संबंधित है। तो फ्रेंड्स ये संबंधित है हमारा विलुप्त जीवों से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, जीवाश्मों के अध्ययन को कहते हैं, इसे कहते हैं फ्रेंड्स जीवाश्मिकी, यानी ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से जैविक विकास का सबसे प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो फ्रेंड्स ये फॉसिल्स हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जीवाश्म रह गए हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा हमारा ए। ये फ्रेंड्स वो मृत जीव होते हैं जो प्रिजर्व्ड रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्टी, कोल और पेट्रोलियम के अस्तित्व को किस उदाहरण से जाना जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये हमारा जीवाश्मिकी से जाना जा सकता है। Question number thirty one, Birbal Sahni जीवाश्मिकी संस्थान कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपकी प्लियोबॉटनी में भी था, तो इसका आंसर है friends Lucknow. Question number thirty one का हो जाएगा B. Question number thirty two, prokaryotic और यूकैरियोटिक दोनों जीवाश्म पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये पाए जाते हैं हमारे आर्चियोजोइक में, यानी पुरातात्विक में। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, आधुनिक घोड़ों का दांत। तो फ्रेंड्स ये होते हैं लोफोडोन टाइप के। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, एक विज्ञान के रूप में संख्या के अन्वेषक को प्रदान करती है। तो इसका फ्रेंड्स हो जाएगा ए और बी। रिजल्ट ऑफ चांस यानी फ्रेंड्स प्रोबेबिलिटी भी देती है और रिजल्ट ऑफ कोऑर्डिनेटिंग एक्सपेरिमेंट और प्रयोगों का रिजल्ट भी देती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, बायोस्टैटिक्स के उद्देश्य हैं। सो फ्रेंड्स बायोस्टैटिक्स के उद्देश्य हैं उपरोक्त सभी फ्रेंड्स। डेटा उत्पन्न करने के लिए प्रयोगात्मक जांच और नमूना सर्वेक्षण तैयार करने के लिए फ्रेंड्स ये ए बी सी इसके तीनों है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, यदि समष्टि के सदस्यों की संख्या अनंत हो तो इसे कहते हैं, तो इसे कहते हैं फ्रेंड्स इनफाइनाइट पॉपुलेशन। थर्टी सिक्स का C. Question number thirty seven friends, मान्य घंटी के आकार का वितरण वक्र कहलाता है। तो फ्रेंड्स ये सामान्य वक्र और गौसी वक्र दोनों कहलाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, सतत चर के द्वारा दर्शाया जाता है, तो इससे दर्शाया जाता है फ्रेंड्स हिस्टोग्राम। थर्टी एट का हो जाएगा A. Question number thirty nine, mode है, मोड है फ्रेंड्स जो मोस्ट फ्रिक्वेंट वैल्यू है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का हो जाएगा ए। माध्यिका है, माध्यिका है friends positional average. Question number forty का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, सहसंबंध गुणांक, तो फ्रेंड्स ये प्लस वन और माइनस वन के बीच रहता है। फोर्टी एट का, फोर्टी वन का हो जाएगा friend D. Question number forty two, मानक विचलन। तो फ्रेंड्स मानक विचलन क्या होता है फ्रेंड्स, वर्ग विचलन के समांतर माध्य का वर्गमूल होता है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का हो जाएगा A. Question number forty three, chi square test है। तो फ्रेंड्स ची स्क्वायर टेस्ट है समग्र विचलन वर्ग के महत्व का परीक्षण। फ्रेंड्स आई रिपीट, अगर वेरिएशन लगे आपको प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं सही तो सही आंसर हम डिस्कस करके डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। सीपीयू का अर्थ है, यानी फ्रेंड्स सीपीयू की फुल फॉर्म पूछी जा रही है यहाँ पे, तो है फ्रेंड्स केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का आ जाएगा C, central processing unit. Question number forty three, output device make it possible. तो फ्रेंड्स आउटपुट डिवाइस पॉसिबल बनाते हैं, डाटा को देखें और प्रिंट करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का हो जाएगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, यानी जैसे कि मॉनिटर है, मॉनिटर में फ्रेंड्स हम डाटा को देख सकते हैं, तो क्या है एक आउटपुट डिवाइस है। और जैसे कि प्रिंटर है तो हम उससे फ्रेंड्स प्रिंट कर सकते हैं, तो प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है। Question number forty six, O C R stand for. तो फ्रेंड्स ए स्टैंड फोर होता है friends optical character recognition. Question number forty six का हो जाएगा A. Question number forty seven, RAM dot dot और डॉट डॉट है। तो फ्रेंड्स ये क्या है, एक अस्थिर और अस्थायी है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का हो जाएगा ए, ये क्या है, वैलेटाइल और टेम्पररी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, कंप्यूटर का कौन सा भाग सूचनाओं को स्टोर करने में मदद करता है? तो फ्रेंड जो डिस्क ड्राइव है ये मदद करती है, क्योंकि कीबोर्ड मॉनिटर प्रिंटर ये तो ये सब करते नहीं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सिस्टम यूनिट का हिस्सा है? सो फ्रेंड्स वैसे सिस्टम यूनिट तो फ्रेंड्स सीपीयू को बोलते हैं, तो मे बी इसका आंसर हो फ्रेंड्स बी सीपीयू।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, कार्यालय को बनाए रखने के लिए कंप्यूटर के अनुप्रयोग को कहा जाता है, तो इसे फ्रेंड्स कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक ऑफिस। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का हो जाएगा B. So friends, thanks for watch this video. और फ्रेंड्स आपसे लास्ट में भी यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आंसर्स में वेरिएशन लगे तो फ्रेंड्स हम कमेंट में डिस्कस कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आई जहाँ तक फ्रेंड्स मुझे लगता है कि आपके एग्ज़ाम अब समाप्त हो चुके हैं, तो friends best of luck for next year और stay home, stay safe, be happy. Thank you friends, thank you very much. और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends.